नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती के चैनल पे स्वागत अभिनंदन दोस्तों। बात करेंगे hindi grammar के मॉक टेस्ट नंबर नाइन में सभी का वेलकम अभिनंदन दोस्तों। ठीक है, प्रत्येक डेली आपको नाइन पी पे लाइव क्लास होती है, हो सकता है थोड़ा बहुत, ठीक है, नेटवर्क टेक्निकल इशू के कारण, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, नेटवर्किंग प्रॉब्लम की वजह से हो सकता है नौ से लेकर साढ़े नौ भी क्लास होती है। तो लाइव क्लास होती है क्योंकि यहाँ पे सिलेक्शन सर्वोपरि है और टारगेट दोस्तों है grammar में सिलेक्शन। अगर grammar की तैयारी hindi करते हैं तो संस्कृत की भी तैयारी साथ में होती है और hindi में तीस में तीस लाना है तो grammar का पोर्शन जो है, व्याकरण का पोर्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो ती, तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा, मॉक टेस्ट रहेगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सभी लोग प्यारे मित्र एक बार वीडियो को लाइक करेंगे, सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, आपका अपना परिवार है दोस्तों। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम होगा स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या इनमें से कोई नहीं। तो यशोदा की बात करते हैं, तो यशोदा का संधि नाम कौन सा होगा आप लोग भी कमेंट द्वारा बता सकते हैं, अपना ओपिनियन, अपना फीडबैक, अपना आंसर बता सकते हैं। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों तीसरा ऑप्शन, विसर्ग होगा। ठीक है, यशोदा क्या होता है, यशय धन दा बराबर यशोदा होता है। तो विसर्ग संधि सभी लोग जानते हैं। ठीक है, जब यशय हो जाएगा तो क्या कौन सा हो जाता है, यह विसर्ग संधि हो जाता है। दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या पूछा जा रहा है। दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एक शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, उस शब्द का चयन करना है। अब इनमें से एक संधि के संधि के दृष्टि से देखा जाए तो एक अशुद्ध दिया गया है, तथैव, तथापि, तदाकर, तदोपरांत। ठीक है, तथैव सभी लोग जानते हैं कौन सा होता है। ठीक है, तथैव में आपका कौन सा हो जाएगा सभी लोग बताएंगे, यण संधि यहाँ पे होगा, आय और औ जहाँ पे आता है यण संधि होता है। ठीक है, और ए और ओ आता है आपका कौन सा होता है, गुण स्वर संधि होता है। तथापि, तथा धन आपी दीर्घ स्वर संधि होगा, तदाकर तद धन आकर। ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन जो दिया गया है संधि की दृष्टि से आपका अशुद्ध दिया गया है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि होगी, गुण संधि होगा, अयादि संधि, यण संधि, दीर्घ संधि। हम अब हम बात करें अभ्युदय की बात करते हैं। आपको पता है संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग, यहाँ से प्रश्न आते ही आते हैं, कन्फर्म आते हैं आपके टीटी एग्जाम में। तो अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि होगी, आप लोगों का कमेंट, आपका फीडबैक चाहेंगे दोस्तों। तो अभ्युदय में आपका कौन सा हो जाएगा, ठीक है, मैंने क्या बताया था अभ्युदय, ठीक है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे यण संधि की बात करेंगे, कौन सा हो जाएगा, अभिधन उदय। अब बोलेंगे यण संधि क्यों होगा, देखिए अभिधन उदय अगर इसको हम करते हैं तो ई उ मिलके या आ उ में परिवर्तित हो जाता है, अभिधन उदय बराबर अभ्युदय हो जाता है, अर्थात ये आपका यण स्वर संधि हो जाएगा।
अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, स्वर संधि कितने, स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पाँच, सात। तो सभी लोग जानते हैं स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। पांच भेद होते हैं। वह कौन कौन से हैं? पहला आपका कौन सा होता है? दीर्घ स्वर संधि होता है, फिर फिर आपका गुण संधि होता है, फिर आपका तीसरा होता है वृद्धि संधि, फिर चौथा होता है आपका यण संधि और पांचवा अयादि संधि होता है, और संस्कृत में छठवां पूर्व संधि होता है। संस्कृत की बात करें, हिंदी में आपके पांच ही होते हैं। अगला प्रश्न है, स्वर संधि का उदाहरण कौन सा होगा? वागीश, दिगंबर, रत्नाकर, दुष्कर्म। तो आप लोग देखते हैं वागीश, वाकधन ईश, दिकधन अंबर, ठीक है, दुहधन स्कर्म, ठीक है। तो रत्नाकर की बात करेंगे, रत्नाकर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ठीक है, रत्नधन आकर बराबर क्या हो जाएगा? रत्नाकर। दीर्घ स्वर संधि हो गया, यानी स्वर संधि का उदाहरण है, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, व्यर्थ शब्द में दोस्तों बताइएगा, व्यर्थ शब्द में किन वर्गों की संधि हुई है? तो व्यर्थ में ई धन आ की हुई है, ई उ के, ई ए के या ई आ की हुई है। तो व्यर्थ में किन <coughs> वर्गों की संधि हुई है? तो व्यर्थ में दोस्तों किन वर्गों की संधि हुई है? तो यहाँ पर ई और आ वर्ग की संधि हुई है, यानी पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न, हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपका कमेंट आपका फीडबैक सरनाम है। सभी दोस्तों का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों। निर्जन में प्रयुक्त संधि का नाम होगा स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों निर्जन का बताना है, ठीक है, हम निर्जन में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा? तो सभी लोग जानते हैं निर्जन में विसर्ग होगा, निधन जन बराबर निर्जन होता है, ठीक है। तो आपका I think right option C option हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद होगा ब्रह्मधन अस्त्र, ब्रह्माधन अस्त्र, ठीक है, ब्रह्माधन अस्त्र होगा या ब्रह्मधन अस्त्र होगा। तो ब्रह्मास्त्र की बात करेंगे, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद क्या होता है दोस्तों? ब्रह्मधन अस्त्र होता है, अर्थात पहला ऑप्शन हो जाएगा। आ आ मिलके बड़ा में परिवर्तित हो जाता है, तो आपका यहाँ पे दीर्घ स्वर संधि हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, स्वागतम में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा? यण संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि या आपका वृद्धि संधि होगा। तो स्वागतम, सुधन आगतम, सुधन आगतम स्वागतम, तो कौन सा हो जाएगा? सभी लोग जानते हैं यण संधि हो जाएगा। यद्यपि हो गया, इत्यादि हो गया, अत्याचार हो गया, ठीक है, नद्यावेग हो गए, स्वागतम, अन्वय, अन्वेषण, ये सारे आपके क्या हैं? आपके यण संधि के उदाहरण हैं। जहां पे आपका यावा राला मैंने बताया था, ठीक है, ई उ, ई उ और ऋषि ला मिलके और यारा लावा हो जाते हैं, और ई उ ऋषि ये सारे मिलके किसमें कोई असमान स्वर आए तो उसमें ई को या में, उ को वा में और ऋषि को ला के अल्रा को ला में आदेश हो जाता है, यानी परिवर्तित हो जाता है।
अब देखते हैं अगला प्रश्न, सूर्योदय में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा? सूर्योदय, गुण, वृद्धि, यण संधि या आपका दीर्घ संधि होगा। तो हम बात कर रहे हैं सूर्योदय की, सूर्य धन उदय, ठीक है, आ उ मिलके ओ में परिवर्तित हो गया, यानी कि आप सभी लोग जानते हैं गुण संधि की बात करेंगे, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, आ उ मिलके ओ में परिवर्तित हो जाए, ठीक है, ठीक है, आ और ओ और ए, ओ और जो ए होता है, ए और ओ किसका होता है आपका, सभी लोग जानते हैं गुण संधि की बात करते हैं, ठीक है। आ ई मिलके ए में परिवर्तित हो जाए, आ उ मिलके ओ में, तो आपका गुण संधि होता है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, निरुत्तर शब्द में शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? निरुत्तर, नि, निधन उत्तर, निधन उत्तर, नि, निर्धन उत्तर या निधन उत्तर। तो सभी लोग जानते हैं निरुत्तर में अगर विच्छेद करते हैं तो आपका कौन सा संधि विच्छेद हो जाता है? तो विसर्ग हो जाता है, जो आपका निधन उत्तर होगा, ठीक है, ये वाला ना होगा, कौन सा वाला होगा? नीचे डी ऑप्शन वाला उत्तर हो जाएगा। I think right option D हो जाएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। जितने प्यारे भाई ने पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, आपका प-, अपना परिवार है। यहाँ पर हर एक लेटेस्ट वीडियो आपके इसी से रिलेटेड, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे, ठीक है, वीडियोज मिलेंगे, क्लासेज होंगी, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न, मनय भाव का संधि, संधि नाम होगा या संधि होगा। अगर मनय धन भाव है और इसका संधि पूछा गया तो क्या होगा? मन भाव होगा, ठीक है, आपका मन या होगा, मनोभाव होगा या मनवाय होगा। तो सभी लोग जानते हैं मन भाव यानी विसर्ग संधि का यहाँ पर होगा, तो क्या हो जाएगा? मन धन भाव मनोभाव, ठीक है, मनोभाव का संधि विच्छेद मन धन भाव अर्थात विसर्ग संधि की बात करेंगे। राइट ऑप्शन आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, प्यारा सा प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में किसमें विसर्ग संधि होगी? अतियो में होगी, नरेंद्र में होगी, सज्जन में होगी या आपके सदैव में होगी। आपका कमेंट चाहेंगे दोस्तों किसमें विसर्ग संधि है? तो सभी लोग जानते हैं, ठीक है, नरेंद्र में आपका गुण संधि होगा, सज्जन में सतधन जन, सज्जन में आपका व्यंजन संधि होगा, सदैव आय और अव होता है आपके किस संधि में होता है? और, और आपका वृद्धि संधि में होता है शायद, ठीक है, वृद्धि में होता है, किसमें होता है? ठीक है, तो आय और अव आपका वृद्धि में होता है, बिल्कुल सही बात है। तो अतः एव, ठीक है, पहला ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये दोस्तों विसर्ग में आ जाएगा, अतः धन एव बराबर अतएव हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में किसमें व्यंजन संधि है? सप्तर्षि में, निराधार में, सत्कार में, हिमालय में। तो हिमधन आलय आपका दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है, और सप्तर्षि की बात करते हैं तो हमारा गुण संधि का उदाहरण है, ठीक है। और पूछा गया व्यंजन बताना, तो निधन, ठीक है, निराधार, ठीक है, तो निधन आधार बराबर निराधार यहाँ पे आपका हो जाएगा। लेकिन सत्कार की बात करेंगे, ठीक है, तो सत्कार यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका व्यंजन संधि हो जाएगा, सतधनकार बराबर सत्कार हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न, आ धन ई मिलके ए स्वर के किस भेद में व्यक्त करता है? जब आ ई मिलके ए में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, और आ उ, आ और उ मिलके ओ में परिवर्तित हो जाता है तो कौन सा संधि होता है? गुण संधि होता है। ठीक है दोस्तों, किसमें? आ ई मिलके ए में और आ धन उ मिलके किसमें? ओ में परिवर्तित हो जाए तो हमारा कौन सा होता है दोस्तों? वह आपका गुण संधि होता है। आई थिंक राइट ऑप्शन, तो आई थिंक राइट ऑप्शन आपका दोस्तों क्या हो जाएगा? यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन सही हो जाएगा, गुण संधि हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या दिया गया स्क्रीन पर है। स्क्रीन पर प्रश्न है कि अधय धन गति अधोगति किस संधि का उदाहरण होगा? आपके स्वर संधि का है, विसर्ग संधि का है, व्यंजन का है, गुण संधि का है। सभी लोग जानते हैं अधय दिया गया है यानी विसर्ग पहले ही चिन्ह आपका दे दिया गया है, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उतार, आहार, उदार या आपका उद्धार बनेगा। तो सभी लोग जानते हैं उत धन आर आपका व्यंजन संधि यानी कि उद्धार यहाँ पे आपका बनेगा, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। अब इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि धातु के कितने भेद होते हैं? पांच होते हैं, नौ होते हैं, दो होते हैं, छह होते हैं। तो सभी लोग जानते हैं धातु के दोस्तों पांच भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला होता है मूल धातु, यौगिक धातु, नाम धातु, मिश्र धातु और एक आपका होता है अनुकरणात्मक धातु। तो पांच धातुएं के, ठीक है, कितने प्रकार की धातुएं होती हैं? पांच प्रकार के। अगला प्रश्न है, अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या है? अनुधन अय, अनुधन आय, अनुधन अय या अनुधन आय हो जाएगा। तो अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या होता है दोस्तों? ठीक है, सभी लोग बताइएगा राइट ऑप्शन कौन सा होगा। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा? अनुधन अय, यानी कि पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, और कौन सा संधि होगा? यण संधि होगा। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? यण संधि होगा। यद्यपि इत्यादि, अत्याचार, ये स्वागत, ये सारे किसके उदाहरण हैं? यण संधि के हैं। तो अन्वय भी आपका यण संधि का उदाहरण हो जाएगा। दोस्तों यद्यपि प्रयुक्त में संधि का नाम है, अभी हमने बताया यद्यपि में कौन सा संधि होता है? गुण होता है, अयादि होता है, यण होता है, दीर्घ होता है। तो हमने बताया यद्यपि में दीर्घ संधि होता है, यदि धन अपि बराबर यद्यपि होता है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, सिलेक्शन वाला प्रश्न, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, दस महत्वपूर्ण प्रश्न और रह गए हैं। कौन सा शब्द कृदंत प्रत्यय से बना हुआ है? रंगीला, बिकाऊ, दुधारू या आपका कृपालु। तो सभी लोग जानते हैं कृदंत प्रत्यय की जब भी हम बात करते हैं, कृदंत प्रत्यय की जब भी बात करते हैं तो बिकाऊ यहाँ पे कृदंत प्रत्यय होता है। कृदंत प्रत्यय कौन से शब्द कहलाते हैं दोस्तों? जो आपका देखिए धातु पदों के नाम पद बनाने वाले प्रत्यय को कृत प्रत्यय कहते हैं। जो धातु पद हैं उन पदों को अगर ठीक है, नाम पद बनाने वाले आपके प्रत्यय कौन से प्रत्यय कहलाते हैं? कृत प्रत्यय कहलाते हैं। ठीक है, प्रत्ययों में। और कृत प्रत्यय के प्रयोग से जिन शब्दों का निर्माण होता है वे आपके कृदंत शब्द कहलाते हैं। और धातु नामम करोति इति कृत्य, ठीक है, यानी इस प्रत्यय को धातु या कृदंत प्रत्यय भी कहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो लाइक करने के लिए दोस्तों, सभी ग्रुप में शेयर करने के लिए।
आपका अपना परिवार है, अवर फैमिली है दोस्तों। किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? बहुत बार पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। दिखावा, चढ़ावा और भुलावा, इन तीनों में है, लेकिन आपके दोस्तों यहाँ पे क्या है दिया गया है, लावा में जो है यहाँ पे आपका प्रत्यय नहीं होगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न स्क्रीन पर क्या दिया गया है। प्रश्न दिया गया है कि इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है। अब हम समूहवाचक प्रत्यय की बात करेंगे। लोग, गण और वर्ग, ये तीनों होते हैं समूहवाचक के शब्द हैं। लेकिन जो प्रेस शब्द है, प्रेस यहाँ पे आपका क्या दिया गया, प्रेस यहाँ पे समूहवाचक का शब्द नहीं होगा। ठीक है, महत्वपूर्ण छह प्रश्न देख लेते हैं। किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? विकल, अलक, पुस्तक, धनिक। तो किस शब्द में दोस्तों प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? सभी लोग जानते हैं धनिक में। ठीक है, धन धन एक बराबर धनिक होता है, यहाँ पे एक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आपका कमेंट, आपको ओपिनियन सर्वमान है यहाँ पर। दोस्तों किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? देखिए सागर, नागर, तीसरा ऑप्शन जो मिसप्रिंट है, तो जादूगर में आपका प्रत्यय लगा हुआ है। कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है यहाँ पे? गर प्रत्यय लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? जादू धन गर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो सभी लोग जानते हैं उपकार में, उपधनकार। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपका उप उपसर्ग लगा हुआ है। अगला प्रश्न क्या दिया गया स्क्रीन पर आप लोग देख पा रहे हैं, क्या है प्रश्न कि इनमें से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? ठीक है, लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन, उपहार। तो सभी लोग जानते हैं यहाँ पे राइट ऑप्शन उपधन हार, उप, उप उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। दो तीन प्रश्न और ध्यानपूर्वक देखिएगा। अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा होगा? आ होगा, अन होगा, अ होगा या आपका अनु हो जाएगा। तो अनुवाद की बात करते हैं। अनुवाद में सभी लोग जानते हैं कौन सा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, अनु उपसर्ग यहाँ पे हो जाएगा। आई थिंक राइट ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, अनु उपसर्ग होगा अनुवाद में, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा होगा? नि होगा, नि होगा, निर होगा या निरी होगा? तो सभी लोग जानते हैं निर्वाह में निधनवाय विसर्ग संधि, भाई ये संधि नहीं, यहाँ पे उपसर्ग बताना है, तो यहाँ पे I think right option D होना चाहिए। आपको ओपिनियन, आपका फीडबैक क्या आप लोग कमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं। हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? सिलेक्शन वाला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, ये अंतिम प्रश्न है इस क्लास का, इस सेशन का। फिर कल आपकी क्लास होगी, लाइव क्लास डेली होती है, ठीक है। तो हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है दोस्तों? ठीक है, नाइन पी एम में डेली आपकी होगी, नाइन पी एम से नौ, नौ से लेके साढ़े नौ बजे तक की आपकी हिंदी की लाइव क्लास होती है। तो कृत प्रत्ययों की संख्या दोस्तों अट्ठाईस मानी जाती है। आपको ओपिनियन, आपका फीडबैक भी बता सकते हैं। तो ये क्लास कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। ये आपका अपना परिवार है, लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहें, ठीक है। यहाँ पे इससे रिलेटेड आपको, ठीक है, वीडियोज क्लासेज मिलती रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन रो पर ही है दोस्तों। नमस्कार, जय हिंद, शुभ रात्रि।